नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel reading lovers पर। दोस्तों, आज की जो वीडियो इसमें हम बात करेंगे हरियाणा में भर्तियों को लेकर हाल ही में जो महत्वपूर्ण अपडेटें सामने आई हैं, और अगर आप इन सभी की सभी अपडेट को देखना चाहते हैं तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। और उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक अखबार की जो ये यहाँ पर कटिंग है, नए भर्ती परीक्षाओं में गड़बड़ी नहीं कर पाएगा माफिया, आयोग ने बुलेट प्रूफ किया सिस्टम। तो क्या कुछ पूरा मामला है ये आप देख सकते हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि मेरिट के आधार पर भर्तियां जारी रहेंगी, नई भर्तियों में परीक्षा माफिया गड़बड़ी नहीं कर पाएगा। एचपीएससी एचएससी ने अपना भर्ती सिस्टम फुल प्रूफ कर लिया है, उसमें भर्ती गिरोह के लिए सेंधमारी करना आसान नहीं होगा। मुख्यमंत्री वीरवार को यहाँ प्रेस वार्ता में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि प्रदेश में पेपर लीक, नकल व भर्तियों में गड़बड़ी पुराने समय से चली आ रही है। उनकी सरकार ने गिरोह के नेटवर्क को तोड़ा है और माफिया के तार हैदराबाद, गुजरात, यूपी, जम्मू कश्मीर सहित अनेक प्रदेशों से जुड़े हुए हैं। पुलिस कांस्टेबल भर्ती घोटाले में हरियाणा में सरकारी आंकड़ों के मुताबिक अब तक 70 आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है, जबकि पिछले कुछ महीने में इस घोटाले में 3 बड़े गिरोहों और 26 आरोपियों को एसटीएफ ने पकड़ा है। इसके अलावा ग्राम सचिव परीक्षा में दर्ज 7 मामलों में 64 आरोपियों को भी गिरफ्तार किया जा चुका है। प्रतिरूपण की घटनाएं भी बड़ी संख्या में पकड़ी गई हैं। उन, उन्हें यकीन है कि अब जब भी कोई भर्ती परीक्षा होगी ऐसी कोई घटना दोबारा नहीं होगी। मुख्यमंत्री ने बताया कि प्रदेश के किसानों को फसल बीमा योजना के तहत 761 करोड़ मुआवजा मिलेगा और 261 करोड़ किसानों के खाते में जा चुके हैं। तो ये तो ज़्यादा दूसरी न्यूज़ थी। और आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हेल्पर्स नेताओं के बहकावे में न आए। मनोहर लाल ने कहा कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका राजनीतिक नेताओं के बहकावे में न आए। दिसंबर माह में आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के मानदेय में आठ सौ पचास रुपये व सहायिका के मानदेय में सात सौ छत्तीस रुपये की वृद्धि थी, हुई थी। और हरियाणा देश के पहले 3 राज्यों में है जहां आंगनवाड़ी वर्कर्स और हेल्पर को सबसे ज़्यादा मानदेय दिया जा रहा है, जबकि उत्तर भारत के राज्यों में तो हरियाणा पहले स्थान पर है। तो बात करें यहाँ पर ये फुल प्रूफ सिस्टम की, तो इन्होंने कुछ ऐसा सिस्टम जो आपकी बार ये बनाया है जिससे पेपर लीक या जो होते हैं तो ये जो अब नहीं होंगे। नेक्स्ट जो यहाँ पर अपडेट है उसको देख लेते हैं।
एनसीआर से बाहर होगा करनाल जिला। आंकड़ों के अनुसार अभी हरियाणा का सत्तावन प्रतिशत क्षेत्र एनसीआर में आता है। करनाल जिला राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर से बाहर हो जाएगा। घरौंडा तक ही एनसीआर की सीमा होगी। यह जानकारी मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने दी। उन्होंने बताया कि एनसीआर का दायरा कम करने के लिए एनसीआर योजना बोर्ड की बैठक में सैद्धांतिक सहमति बन चुकी है। आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय इस संबंध में अंतिम निर्णय लेगा, जिसके बाद दिल्ली के राजघाट से 100 किलोमीटर में आने वाला क्षेत्र ही एनसीआर में रहेगा। और आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार अभी हरियाणा का सत्तावन प्रतिशत क्षेत्र एनसीआर में आता है। इससे लोगों को कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है और अनेक पाबंदियां लोगों को सहनी पड़ रही है। तो आने वाले समय में जाए करनाल एनसीआर से बाहर हो सकता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर अपडेट है, एक ही भर्ती में अलग-अलग नियम बनाने पर सरकार से जवाब मांगा गया है। हाई कोर्ट ने हरियाणा में 5000 पुलिसकर्मियों की नियुक्ति के लिए अलग-अलग प्रक्रिया अपनाने पर सरकार को नोटिस जारी कर जवाब दाखिल करने का आदेश दिया है। और याचिका दाखिल करते हुए हिसार निवासी प्रदीप ने हाई कोर्ट को बताया कि 2015 में सरकार ने सिपाही के 5000 पदों के लिए भर्ती निकाली थी। इस भर्ती में 500 पद बीसी श्रेणी सी के लिए आरक्षित थे। हाई कोर्ट के द्वारा बीसी सी वर्ग को दिए गए आरक्षण पर रोक के कारण इन पदों को सामान्य श्रेणी में बदल दिया गया। इसके बाद सामान्य श्रेणी की नई मेरिट सूची तैयार की गई। इस सूची में चयनित अंतिम उम्मीदवार से अधिक अंक लेने वाले आरक्षित वर्ग के आवेदकों को सामान्य श्रेणी में डाल दिया गया और आरक्षित वर्ग में सीटें रिक्त हो गई। इसके बाद कुछ लोगों के ज्वाइन न करने और कुछ के नौकरी छोड़ देने के कारण दो सौ उनहत्तर सीटें रिक्त रह गई थी। और यहाँ पर क्या दूसरा मामला है, क्या पुलिस गिरफ्तार व्यक्ति के अधिकारों की कर रही है यहाँ पर पालना? किसी भी अपराध के संबंध में पुलिस द्वारा गिरफ्तार किए गए लोगों को पुलिस हिरासत के दौरान किसी भी अमान्य व्यवहार का सामना न करना पड़े। इसके लिए हाईकोर्ट ने हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़ के डीजीपी को निर्देश जारी किए हैं और कोर्ट ने तीनों राज्यों के पुलिस प्रमुख से पूछा है कि क्या उन्होंने गिरफ्तार व्यक्ति के अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए पुलिस को निर्देश दिया है। अगर दिया है तो इस बात जवाब दायर करें। हाई कोर्ट ने सात जनवरी को अपने आदेश में प्रावधानों का पालन कैसे किया जा रहा है, इस बाबत डीजीपी से जवाब मांगा था। इसका मतलब है कि जांच अधिकारी को किसी आरोपी के खिलाफ जांच रिपोर्ट या चालान जमा करते गिरफ्तारी की प्रक्रिया और गिरफ्तारी करने वाले अधिकारी के कर्तव्य के प्रावधानों के अनुपालन के बारे में पूरा विवरण जमा कराना होगा।
तो ये तो जो है यहाँ पर महत्वपूर्ण न्यूज़ अपडेट थी। और एचएससी ने हाल ही में जो ग्रुप डी वाले हैं जो उनके लिए भी जो है स्क्रूटनी नोटिस जारी किया है और इसके ऊपर जो हमारे द्वारा पहले वीडियो बना दी गई है, आप वहां जाकर अपना जो स्क्रूटनी नोटिस है उसे देख सकते हैं। तो ये जो हाल ही में महत्वपूर्ण अपडेट जारी हुई है। और दोस्तों अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ अंत बनाने के लिए धन्यवाद।